इस्ते की पुस्तक अध्याय छे। उसरात राजा को नीनद नहीं आई। इसलिए उसके आग्या से इतिहास की पुस्तक लाई गई। और पढ़कर राजा को सुनाई गई। और यह लिखा हुआ मिला कि जब राजा क्षेश के हाकीम जो द्वारपालवी थे, उनमें से बिक्ताना और तेरेश नाम दो जनों ने उस पर हाथ चलानी की युकती की थी, जिससे मोर्दकई ने प्रगट किया था। तब राजा ने पूछा, इसके बदले मोर्दकई की क्या प्रत्रिष्ठा और बढ़ाई की गई। राजा के जो सेवक उसकी सेवा टहल करते थे, उन्होंने उसको उत्तर दिया, उसके लिए कुछ भी नहीं किया गया। राजा ने पूछा, अंगन में कौन है? उसी समय तो हामान राजा के भवन से, बहारी अंगन में इस मंसा से आया था, कि जो खंबा उसने मोर्दकई के लिए तयार करवाया था, उसको लटका देने की चर्चा राजा से करे। तब राजा के सेवकों ने उससे कहा अंगन में तो हामान खड़ा है, राजा ने कहा उसे भीतर बुलवा लाओ। जब हामान भीतर आया, तब राजा ने उससे पूछा, जिस मनुश की प्रतिष्ठा राजा करना चाहता हो, तो उसके लिए क्या करना उचित होगा? हामान ने इह सोच कर कि मुझसे अधिक राजा किसकी प्रतिष्ठा करना चाहता होगा? राजा को उत्तर दिया, जिस मनुश की प्रतिष्ठा राजा करना चाहे, तो उसके लिए राजकिय वस्त्र लाया जाए, जो राजा पहिनता है, और एक घुड़ा भी, जिस पर राजा सवार होता है, और उसके सिर्व पर जो राजकिय मुकुट धरा जाता है, वह भी लाया जाए, फिर वह वस्त्र और वह घुड़ा राजा के किसी भी, बड़े हाकिन को सवपा जाए, और जिसकी प्रतिष्ठा राजा करना चाहता हो, उसको वह वस्त्र पहिनाया जाए, और दगर के चोक में उसे फिराया जाए, और उसके आगे-आगे यह प्रचार किया जाए, कि जिसकी प्रतिष्ठा राजा करना चाहता है, उसके साथ ऐसा ही किया जाएगा, राजा ने हामान से कहा, फुर्ति करके अपने कहने के अनुसार, उस वस्त्र और उस घुड़े को ले उसने कुछ भी कमी न होने पाए, तब हामान ने उस वस्त्र और उस घुड़े को लेकर मुर्दकय को पहनाया, और उसे घुड़े पर चढ़ाकर नगर के चोक में इस प्रकार पुकारता हुआ गुमाया, कि जिसकी प्रतिष्ठा राजा करना चाहता है, उसके साथ ऐसा ही क किया जाएगा, तब मुर्दकय तो राजभहन के फाटक में लट गया, परंगतु हामान शोक करता हुआ और सिर ढापे हुए जट अपने घर को गया, और हामान ने अपनी पत्नी जेरेश और अपने सब मित्रों से सब कुछ जो उस पर बीता था वर्णन किया, तब उसके ब हैं, यदि वह यहुदियों के वंश में का हैं, तो तू तू उस पर प्रवल न होने पाएगा, उससे पुरी रिती नीचा ही खाएगा, वे उससे बाते कर रहे थे कि राजा के खोजों ने आकर हामान को एस्तेर की की हुई जेवनार में फूर्ती से लिवा ले गए